हेलो दोस्तों, <clears throat> ये देखिए, ये एक कीपैड मोबाइल है। ये कीपैड मोबाइल है। अगर आपको इसको चार्ज करने के लिए चार्जर मार्केट से लेना है तो सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि कितने हज़ार का, ये मुश्किल से एक हज़ार रुपये का मोबाइल है, ठीक है। आपको इसको चार्ज करना है तो आपको एक जिसमें कोई भी एम्पियर नहीं होता उस चार्जर को यूज करना है। जैसा कि मैं आपको बताने वाला हूँ इसमें कौन सा चार्जर लगेगा। ये, ये देखिए, ये मार्केट में चार्जर आता है या तो किसी भी शॉप में आप जाएंगे, ये नॉर्मल चार्जर होता है। ये देखिए, ये एक नॉर्मल चार्जर होता है। इसको आप इस मोबाइल पर यूज कर सकते हैं। कीपैड में, कीपैड के मोबाइल पर इस चार्जर को आप यूज कर सकते हैं। अब आप ये देखिए, इस चा-, इस मोबाइल के लिए ये चार्जर बेस्ट रहेगा। आप इस मोबाइल के लिए इस चार्जर में यूज कर सकते हो। अगर आप सोचते हैं कि इस चार्जर को हम, ये पचास रुपये का चार्जर आता है मार्केट में, फिफ्टी रुपीज़ का चार्जर आएगा ये आपको। लेकिन अगर आप सोचते हैं इस चार्जर को इस मोबाइल पे यूज करना, तो बिल्कुल गलत है दोस्तों। इस, इस मोबाइल पर, इस मोबाइल पर इस चार्जर को आप बिल्कुल भी यूज़ नहीं करिएगा, क्योंकि इसमें किसी तरह का एम्पियर नहीं होता है और किसी भी तरह का इसमें ज़्यादा पावर नहीं होता है। इसलिए अगर आपको ऐसे मोबाइल पर यूज करना है तो आप इस चार्जर को बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। इस चार्जर को उपयोग करने का तरीका ये है कि ये आपको एक कीपैड वाले के लिए होता है। कीपैड फ़ोन पर अगर आपको चार्जर यूज करना है तो आप पचास रुपये का आप किसी भी शॉप से जाके ऐसा चार्जर आप ले सकते हैं। अब बात ये आती है कि क्या बोलते हैं, हम ये फिफ्टी रुपीज़ का चार्जर है तो हम टच वाले फ़ोन पे कौन सा चार्जर यूज करेंगे, तो इसके बारे में आपको हम बताते हैं। अगर आपके पास फ़ोन है टच वाला तो ये मान लीजिए पाँच हज़ार का है, ठीक है, ये पाँच हज़ार का फ़ोन है, इसको आप अलग कर दीजिए। अभी ये कीपैड का फ़ोन का मैंने आपको बता चुका हूँ, इसको आप अलग कर दीजिए बिल्कुल भी। अब ये समझ लीजिए आपका पाँच हज़ार का फ़ोन है, अब ये पाँच हज़ार का फ़ोन है तो आप इसमें कितने का चार्जर यूज कर सकते हैं या कितने प्राइस का चार्जर ले सकते हैं, इसलिए आज हम आपको बताते हैं इसके चार्जर का तरीका। ये देखिए, ये आता है मार्केट में डेढ़ एम्पियर का चार्जर, वन पॉइंट एट एम्पियर। यहाँ पर एम्पियर लिखा होता है, आप इसको देख सकते हैं, इसमें एम्पियर लिखा है, अच्छे से देख लीजिए आप, इसमें वन एम्पियर लिखा हुआ है। अगर आप इसको यूज करते हैं तो पाँच हज़ार के मोबाइल में आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है, और इसमें पाँच हज़ार तक के मोबाइल में इसको यूज कर सकते हैं। और इस चार्जर को आप कीपैड के फ़ोन पर भी यूज कर सकते हैं, कीपैड मतलब कीपैड के फ़ोन पर भी इस चार्जर को आप उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि ये कम पावर का होता है। मतलब इस पर भी यूज कर सकते हैं, कीपैड पे भी और टच पे भी यूज़ कर सकते हैं, इस पर कोई दिक्कत नहीं है, मतलब इतना चल जाएगा। वन पॉइंट एट एम्पियर का दोनों में यूज हो जाएगा चार्जर। देखिए दोस्तों, आप ये चार्जर को इस पाँच हज़ार के फ़ोन पर आप बिल्कुल भी अच्छी तरीके से आप यूज कर सकते हैं, इस पर कोई दिक्कत नहीं होगी। बस अगर आपको पाँच हज़ार के चार्जर पर थोड़ा सा अगर हैवी क्वालिटी के चार्जर यूज करना है तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसका थोड़ा सा एम्पियर बढ़ जाएगा आपको।
और उस चार्जर को आपको यूज करने का तरीका बताने वाला हूँ। आपको कुछ नहीं करना है, आपको मार्केट में जाना है। ये देखिए एक नया चार्जर आ गया, ठीक है, इसको किनारे करते हैं। ये देखिए इवोन कंपनी का चार्जर है, इवोन कंपनी का चार्जर है। इस चार्जर को अब आपको करना तो आपको देखिए अच्छे से देखिए, ध्यान से देखिए, ये लिखा हुआ एम्पियर, ठीक है, ये एम्पियर लिखा हुआ देख लीजिए, 2.4 एम्पियर लिखा हुआ है, 2.4। इस चार्जर को अगर आपको यूज करना है तो 5000 के हैंड अगर फ़ोन पर आप यूज करते हैं तो आपको बेस्ट और बैटरी आपको बैकअप अच्छा देगा और आपका ये मोबाइल बहुत अच्छे तरीके से चार्ज हो जाएगा, क्योंकि आपने एक इस मोबाइल के लिए 2.4 एम्पियर का चार्जर बेस्ट रहेगा। और यदि आप सोचते हैं हमने एक चार्जर ख़रीदा है 2.4 एम्पियर का, हमारे घर में कई प्रकार के मोबाइल है, क्यों ना हम सारे सारे चार्जर सारे मोबाइल उसी चार्जर से चार्ज कर लें, बिल्कुल गलत है। आप जिस मोबाइल के लिए चार्जर लेके जा रहे हैं, अगर वो पंद्रह हज़ार का मोबाइल है तो आप उसमें थोड़ा सा और हैवी यूज करिए, बताने वाला हूँ आपको मैं। 2.4 का आपको पाँच हज़ार तक में यूज करना है, ठीक है, पाँच हज़ार रुपये तक में 2.4 यूज करना है। लेकिन अगर आपका फ़ोन आपका फ़ोन अगर ये सैमसंग का है, अगर आपका फ़ोन ये सैमसंग का आ जाता है, ये फ़ोन आपका, अब इसको हम किनारे कर रहे हैं क्योंकि ये पाँच हज़ार का फ़ोन था, इसको हम अब अलग कर रहे हैं, दूर रख रहे हैं। अब आप ये देखिए, ये आपका सैमसंग का फ़ोन है, ये पाँच हज़ार रुपये, ये आपका दस हज़ार का फ़ोन है। अगर ये आपका दस हज़ार रुपये का फ़ोन है तो आप अब इसमें आप आ, कम से कम थोड़ा सा एम्पियर और बढ़ाइए, आप 2.4 एम्पियर इसमें चला सकते हैं, लेकिन आपका मोबाइल ये दस हज़ार रुपये का है तो 2.4 एम्पियर चला सकते हैं, बैटरी भर जाएगी, मगर आपकी बैटरी धीरे धीरे भरेगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन आपकी बैटरी धीरे भरेगी। लेकिन आपको शॉपकीपर बोलेगा कि आपको डेढ़ सौ का चार्जर ले जाइए, बहुत अच्छे से होगा। लेकिन आपको ये आपको ध्यान रखना है कि आपका दस हज़ार का हैंडसेट है, इसलिए आपको इसमें थोड़ा सा और ऊंची क्वालिटी का चार्जर रखना पड़ेगा, क्योंकि आप अगर 2.4 का यूज करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, बैटरी आपकी भरेगी और धीरे धीरे भरेगी और दिक्कत कुछ भी नहीं है, ये भी इस पर चल जाएगा। लेकिन अगर आपका हैंडसेट आपका दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये का है तो उसके लिए मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कौन सा चार्जर यूज कर सकते हैं। बस दो मिनट बताने वाला हूँ आपको कौन सा चार्जर यूज़ कर सकते हैं। आपको यूज करना है 3.4 एम्पियर का चार्जर, ये देखिए 3.4 एम्पियर का चार्जर आ गया, ठीक है। आपको ये चा, इस चार्जर को नहीं यूज करना दस हज़ार के फ़ोन पे, इसको आपको अब किनारे रख देना है, इसको आपको किनारे रख देना है, ऐसे अलग कर देना है। आपको दस हज़ार के मोबाइल पर आपको यूज करना है किसी भी कंपनी के लीजिए, एवॉन कंपनी का 3.4 एम्पियर, ये देख लीजिए 3.4 एम्पियर यहाँ ऊपर लिखा रहता है। इसको आप देखिए अच्छे से, क्वालिटी चेक करिए। इसको मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। अगर आपको दस हज़ार के फ़ोन पे यूज करना है चार्जर तो आपको ऐसी क्वालिटी रहने वाली है। देखिए ये केबल मिलेगी, ये आपको चार्जर मिलेगा, ये आपको अनबॉक्सिंग करके भी दिखाते हैं इस चार्जर की आपको। ये इस तरीके का चार्जर होगा आपका। ये आपके दस हज़ार के फ़ोन के लिए पर्याप्त है, क्योंकि इसमें आपका थ्री पॉइंट फोर एम्पियर है। तो ये आप दस हज़ार के हैंडसेट पर आप यूज कर सकते हैं, क्योंकि आपका थ्री पॉइंट फोर एम्पियर है। ये आपकी बैटरी भी फास्ट चार्जर करेगा और आपको बैकअप भी अच्छा देगा। और इस महंगे चार्जर लेने के दो तीन फ़ायदे होते हैं दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ। अगर आप महंगा चार्जर लेते हैं तो इसमें दो, पहली बात तो दो पोर्ट दिया है, आप इससे एक बार में दो मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, आप एक बार में दो मोबाइल मत चार्ज करिए, क्योंकि ये चार्जर ओरिजिनल नहीं होते हैं। ये चार्जर अच्छी क्वालिटी के तो हैं मगर ओरिजिनल नहीं होते हैं, इसलिए आप एक बार में इन दोनों पोर्टों का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ये चार्जर काफ़ी गर्म होंगे। गर्म होने में आपको कुछ नुकसान भी हो सकता है। यूज कर सकते हैं इमरजेंसी में, आप कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर आपको इमरजेंसी में यूज करना है तो आप आधे घंटे के लिए दोनों चार्जर यूज कर सकते हैं, अधिकतम एक घंटे के लिए। इससे ज़्यादा आपको एक घंटे के अलावा इस दोनों पोर्ट में यूज़ नहीं करना है। अगर आप आधे घंटे के लिए उपयोग कर रहे हैं तो दोनों पोर्ट पर भी उपयोग करिए, नहीं तो आप एक, अगर आप एक भी कर रहे हैं तो आप दिन भर यूज करिए, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि चार्जर गर्म होते हैं थोड़ा सा। ठंडे के समय में कोई दिक्कत नहीं आती है। गर्मियों के समय में क्या होता है, अगर आप दोनों पोर्ट यूज करेंगे तो चार्जर गर्म होके शॉर्ट सर्किट होने के चांस रहते हैं। इसलिए मैंने आपको बताया कि अगर आपको दस हज़ार के फ़ोन पे अगर आपको चार्जर यूज करना है तो आपको थ्री पॉइंट फोर एम्पियर का चार्जर यूज करना है। आप देख लीजिए यहाँ साइड में लिखा रहता है थ्री पॉइंट फोर एम्पियर। आपको दस हज़ार के हैंडसेट पे अगर यूज करना है तो थ्री पॉइंट फोर एम्पियर। अब बात आती है कि अगर आपका फ़ोन बीस हज़ार रुपये का है, पंद्रह हज़ार रुपये का, बीस हज़ार रुपये का, तो फिर चार्जर कौन सा उपयोग करें? आप सोचते होंगे, मैंने आपको कीपैड का बता दिया, पाँच हज़ार का बता दिया, लेकिन इसको आप अब किनारे करते हैं, ये किनारे हो गया आपका चार्जर। अगर आपको आप पंद्रह बीस हज़ार के मोबाइल पे अगर उपयोग करना है तो आप कौन सा उपयोग करेंगे चार्जर? अब आप खुद सोचिए। अगर मान लीजिए आपका फ़ोन, आपका फ़ोन ये, अगर आपका फ़ोन ये पंद्रह हज़ार रुपये का अगर आ जाता है, कोई भी रियलमी का कोई भी ब्रांड है, अगर पंद्रह हज़ार रुपये का फ़ोन आ जाता है आपका, तो आपको पंद्रह हज़ार रुपये के फ़ोन पे आपको कम से कम चार्जर यूज करने हैं। पंद्रह हज़ार रुपये के फ़ोन पे आपको चार्जर यूज करने हैं। ये देखिए इस तरीके के चार्जर आते हैं, ये इतने चार्जर आपको दिखा रहा हूँ मैं। ये, ये आते हैं, ये देखिए बारह वाट के चार्जर रहते हैं, ये बारह वाट के नाम से आते हैं, थ्री पॉइंट फोर एम्पियर ऊपर होते हैं। ये थोड़ा सा महंगे आते हैं, आप अगर मार्केट में जाएंगे बारह वाट के आते हैं, ठीक है, इसमें बारह वाट लिखा था। ये फोर, फोर एम्पियर के लगभग होते हैं, four ampere, four point five ampere के लगभग होते हैं। ये आपको लगभग तीन सौ, साढ़े तीन सौ के ऊपर मिलेंगे मार्केट में। ये भी वन कंपनी के हैं, तीन सौ रुपये आपको बताएंगे। आप अपना हिसाब से बात करके, मोल भाव करके आप इसको कुछ कम करके आप इसको ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए बारह वाट लिखा हुआ है। या अगर आपको पंद्रह हज़ार के फ़ोन पे यूज करना चार्जर, तो आप उससे बोलिए बीस हज़ार के मोबाइल पर कि मुझे आप फोर, फोर एम्पियर का चार्जर दीजिए, क्योंकि आपको तो मैंने बता दिया ये टू एम्पियर का था, पहले बताया, फिर मैंने आपको बताया ये थ्री पॉइंट फोर एम्पियर का चार्जर था। लेकिन अब आपको पंद्रह से बीस हज़ार का मोबाइल पर यूज करना है तो आपको एक और बेस्ट चार्जर लेना पड़ेगा जो फोर एम्पियर का हो, ताकि आपका पंद्रह से बीस हज़ार का फ़ोन है, आपको कोई दिक्कत ना हो, आपको अच्छे तरीके से आपको आपको बाकायदे आपकी बैटरी भर दे और बैकअप दे। क्योंकि आने वाले समय में आपको वन ईयर की वारंटी मिलती है इन फ़ोनों की, वन ईयर की वारंटी मिलती है। अगर आप सोचेंगे कि हमें वन ईयर की वारंटी मिली हुई है और हम कोई भी चार्जर यूज करेंगे एक साल तक तो कुछ होना ही नहीं है फ़ोन को, लेकिन एक साल के बाद क्या होगा, एक साल के बाद आपकी इस फ़ोन की बैटरी ख़राब हो जाएगी। दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, इस फ़ोन की बैटरी ख़राब होने लगी और बहुत कम चलेगी। फिर आप सोचेंगे कि अब क्या किया जाए, क्योंकि आपका ओरिजिनल चार्जर ख़राब हो चुका है, आपने मार्केट से एक लो क्वालिटी का चार्जर आपने उपयोग कर दिया, आपने ऐसा इस तरीके का चार्जर आपने उपयोग कर दिया, आपने एक छोटा चार्जर ले लिया सौ रुपये का वन पॉइंट फोर एम्पियर का, और आपने दस दस पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये के मोबाइल में इस ऐसे चार्जर का उपयोग करके इनकी बैटरी भर के आपने चला ली। इससे होगा कुछ नहीं, इसमें आपकी बैटरी में फ़र्क पड़ता है दोस्तों, आपकी बैटरी ख़राब होगी और जल्द से जल्द आपको बहुत प्रॉब्लम होगी। चार्जर बहुत सारे मेरे पास, आपको मैं दिखाता हूँ, चार्जर चार्जर का भंडार है मेरे पास, दिखाता हूँ आपको मैं। ये देखिए चार्जर, ये देखिए चार्जर, आप मार्केट में जाके किसी भी तरह के चार्जर ले सकते हैं और दोस्तों अपनी बैटरी को अच्छे से व्यवस्थित करके चला सकते हैं। क्योंकि अगर आपका फ़ोन महंगा है, क्योंकि पैसे पेड़ पे नहीं लगते दोस्तों, आपकी जानकारी, आप एक बार फ़ोन लेते हैं, आपका उसमें बहुत कुछ रहता है, आपका उसमें डाटा रहता है, आपका स्टोरेज रहता है। अगर आपका फ़ोन ख़राब हो जाए या गुम जाए तो आपको बहुत दिक्कत होती है। इसलिए मैं आपको यही सजेशन देता हूँ कि जब भी आप चार्जर इस्तेमाल करें तो एक अच्छी क्वालिटी का, बेस्ट क्वालिटी का यूज़ करें। क्योंकि क्या होता है, हम मार्केट जाते हैं और एक बोलते हैं कि एक चार्जर दीजिए, अपना फ़ोन टच वाला दस हज़ार का, लेकिन एक ऐसा चार्जर अपन सोचते हैं कि एक पचास रुपये सौ रुपये का चार्जर दे दो, लेकिन ये चार्जर बिल्कुल भी गलत है। ऐसे चार्जर को सिर्फ कीपैड के मोबाइल पे उपयोग किया जा सकता है, ऐसे चार्जर को कीपैड के मोबाइल पे उपयोग किया जा सकता है, इसका विशेष ध्यान रखिए। और अगर आप वन पॉइंट एट एम्पियर का लेते हैं तो ये भी गलत है, ये तीन से चार हज़ार के मोबाइल के लिए है, ये भी गलत है। अगर आप थोड़ा सा और ऊपर जाते हैं तो टू पॉइंट फोर एम्पियर जाते हैं तो ये कुछ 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 हद तक दस हज़ार रुपये के लिए बेस्ट है, लेकिन उतना नहीं। लेकिन अगर आप थ्री पॉइंट फोर एम्पियर पे आते हैं, थ्री पॉइंट फोर एम्पियर पे आते हैं तो आपको थोड़ा सा कुछ ठीक है। अगर आप इनको दस हज़ार के मोबाइल पर यूज कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इन चार्जरों की सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आप चार्जर ले रहे हैं शॉप से तो आपको ये ध्यान रखना है कि इसकी वारंटी क्या है, इसकी छः महीने की वारंटी की एक साल की वारंटी है। क्योंकि जब भी हम चार्जर लेते हैं तो वो हमें सीधे चार्जर तीन सौ चार सौ का हमको बेच तो देते हैं, लेकिन हम भी क्या करते हैं, जल्दबाजी में ना कोई वारंटी पूछते हैं, सीधे बॉक्स लेते हैं, हमारा मोबाइल चार्ज होना शुरू हो जाता है और हम सीधे घर चले आते हैं। हम घर चले आते हैं, कुछ दिनों में क्या होता है, एक केबल ख़राब हो जाती है, तो आपको ये पता करना है कि केबल की वारंटी है कि आपको एडॉप्टर की वारंटी है, वारंटी दोनों चीज़ की है कि नहीं है। अगर वो कहता है कि केबल की वारंटी नहीं है तो आप उससे पूछिए सेकंड टाइम आएँगे तो आप केबल कितने की देंगे, क्योंकि आपने चार सौ का चार्जर दिया है। तो वो आपको बताएगा कि आपने हमसे चार्जर परचेस किया तो मैं आपको पचास रुपये या सौ रुपये केबल दे दूँगा अच्छी क्वालिटी की। लेकिन अगर आप उसको ये नहीं पूछेंगे तो वो आपसे बोलेगा आपकी केबल ख़राब है, इसकी केबल दो सौ रुपये की आई, क्योंकि चार्जर ही फोर हंड्रेड रुपीज़ का था, इसलिए आपको इसको विशेष ध्यान रखना। और ये आपका फ्री ऑफ कॉस्ट बदला जाता है, केबल की वारंटी दोस्तों नहीं रहती है, इसलिए आपको ये ध्यान रखना है, इस केबल को संभाल के रखना है, इस केबल की वारंटी नहीं आती है, वारंटी इसकी आती है। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम होती है तो आपको ये बदल के फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है। सिक्स मंथ की वारंटी रहती है, इसको आपको पूछना पड़ेगा और आपको अपने चार्जर के डब्बे पे यहाँ पर मेंशन करवा लीजिएगा, क्योंकि आप तभी पता कर पाएंगे कि हमारे चार्जर की कितनी वारंटी। क्योंकि क्या होता है, ये चार्जर में चार पाँच महीने कुछ होता नहीं और हम भूल जाते हैं। कई बार चार्जर क्या होता है, अचानक चार्ज करना बंद कर देता है, तो हम सोचते हैं कि अरे चार महीने हो गए हैं, पाँच महीने हो गए, अब इस चार्जर को किनारे करते हैं। फिर वहाँ पर जाते हैं, बोलते हैं एक नया चार्जर दीजिए, वो एक हमें एक नया चार्जर देता है, अच्छी क्वालिटी का दे देगा फिर से, और बोलेगा आप फिर से फोर हंड्रेड या तीन सौ रुपये दे दीजिए। तो आपको इसका ध्यान रखना है कि आपको इस पुराने चार्जर को लेके जाना है, इसको पुराने चार्जर को लेके जाना है उसी शॉप पर जहाँ से आपने इस चार्जर को परचेस किया था। इसको बोलना है ये आपके यहाँ का चार्जर था, आपने सिक्स मंथ की वारंटी दी थी, लेकिन ये चार्जर नहीं चल रहा है, इसलिए आप बदल के दीजिए। तो वो बोलेगा ठीक है मैं आपको बदल के देता हूँ। फिर आपको ऐसा वो एक न्यू चार्जर देगा, इस केबल का चार्ज करेगा, आपको एक न्यू चार्जर देगा और कुछ जो भी उसकी इच्छा होगी पचास साठ रुपये सौ रुपये एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा आपसे लेके आपका ये काम करवा देगा, क्योंकि आपने उसके यहाँ से परचेस किया है। लेकिन अगर आप वारंटी नहीं पूछ के आएंगे और कोई जानकारी नहीं लेंगे, इसके अभाव में आपको क्या करना पड़ेगा, एक चार्जर खरीदिए, तीन महीने बाद फिर तीन महीने बाद दूसरा चार्जर खरीदिए, फिर तीसरा खरीदिए, ऐसे आप खरीदते जाएंगे तो आपका नुकसान होगा और आपके पैसे का बिल्कुल भी उपयोग नहीं हो पाएगा। इसलिए आपको विशेष ध्यान रखना है कि आपको हल्के चार्जर नहीं लेने हैं। अगर आपका कीपैड मोबाइल है तो आपको लेने हैं पचास रुपये के चार्जर, अगर आपका पाँच हज़ार का मोबाइल है तो आपको लेने हैं सौ रुपये के चार्जर, एम्पियर के साथ one point eight two ampere तक के लेने हैं। अगर आपका मोबाइल दस हज़ार रुपये का है तो आपको थ्री एम्पियर के चार्जर लेने हैं। अगर आपका मोबाइल बीस हज़ार रुपये का है तो आपको बारह वाट लगभग फोर एम्पियर के चार्जर लेने हैं। बस दोस्तों आज आपको यही एक जानकारी देनी थी। ये चार्जरों का मैं भंडार आपको दिखा रहा हूँ, ये चार्जर मेरे पास बहुत सारे हैं। आज आपको मैंने वीडियो बनाने के लिए देखिए चार्जर कितने सारे लेके आया हूँ, आपको वीडियो दिखाने के लिए चार्जरों का भंडार लेके आया हूँ। ये चार्जर बहुत अच्छी क्वालिटी के हैं, पूरा चार्जर का भंडार है। ये कीपैड वालों का भंडार है, देखिए ये देखिए ये देखिए इतने चार्जर लेके आया हूँ आपको सिर्फ वीडियो में दिखाने के लिए कि चार्जर अच्छी क्वालिटी के तो आते हैं, लेकिन आपको ये समझना है कि चार्जर कौन से हैं। ये देखिए ये कीपैड वाले के चार्जर देखिए दोस्तों, इतने चार्जर देखिए। आपको इन चार्जरों में से अपने मोबाइल के लिए कौन सा बेस्ट चार्जर है आपको उसका विशेष ध्यान रखना है। अब आपको अगले नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि केबल कितने प्रकार की होती हैं, केबल कैसे ख़रीदना है आपको और अपने मोबाइल को केबल कैसे लगाना है और अपने मोबाइल के लिए बेस्ट केबल कौन सी होती है। आशा करता हूँ दोस्तों ये जानकारी आपको एक बहुत हेल्पफुल रही होगी। इस चार्जर को भंडार देख सकते हैं मैं आपकी वीडियो बनाने के लिए और आपको दिखाने के लिए इन चार्जरों को कितने मात्रा में लेके आया हूँ, ताकि आप इनको देख करके एक अंदाज़ा लगा सकें कि वीडियो कितनी मेहनत से बनते हैं। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे मेरे वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि एक वीडियो बनाने के लिए बहुत टाइम निकालना पड़ता है और बहुत सारे पैसे भी खर्च करने पड़ते हैं। देखिए मैंने समय निकाल के आपके लिए इतने चार्जर का भंडार लेके आया हूँ ताकि आप देख सकें कि ये चार्जर आपके लिए वीडियो बनाने के लिए कितने उपयोगी थे। मैंने आपको एक अच्छी जानकारी दी, आशा करता हूँ। ओके दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन करिए। Thank you दोस्तों।